अगर आपको इस प्रकार के बैनर आ रहे हैं आपके फ्लिपकार्ट पे तो आप जो है इसे अप्लाई कर दीजिए, आपको जो है मिलने के चांसेस काफ़ी हाई हैं। और देख सकते हैं मुझे कई प्रकार के जो है वो बैनर आ रहे हैं मेरे फ्लिपकार्ट आईडी पे, तो मैं इसे अप्लाई करने वाला हूं और आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। और मेरा कार्ड जो है वो अप्रूव होने पे रह गया है, बस डॉक्यूमेंट्स जो पिकअप होते हैं वही रह गया है। मैं क्रेडिट कार्ड का स्टेटमेंट दूंगा और आईडी प्रूफ दूंगा। मेरे पास ऑलरेडी क्रेडिट कार्ड है, देख सकते हैं आप। इस वीडियो में आप लोग आपको जो है वो बताऊंगा। मेरी वीडियो के वाई सी भी हुई है, वीडियो के वाई सी में क्या क्या पूछा गया और क्या क्या बताया गया वो मैं आपको बताने वाला हूँ। देख सकते हैं ये lifetime free credit card मुझे ऑफर किया जा रहा है। ये वीज़ा कार्ड के साथ इस समय आ चुका है, इससे पहले मास्टर कार्ड के साथ आता था। और यहाँ पे अनलिमिटेड पाँच परसेंट कैशबैक मिलेगा आपको फ्लिपकार्ट पे, पच्चीस सौ रुपये welcome benefit मिलेगा, कम्प्लीमेंट्री लाउंज एक्सेस मिल सकता है और जो कैशबैक फॉर्म होगा वो फाइव परसेंट मिलेगा अनलिमिटेड, जो डायरेक्ट आपके बिल में आ जाएगा। मिंत्रा और फ्लिपकार्ट पे आपको पाँच परसेंट मिलेगा, चार percent Swiggy, Cardfet, P V R, Uber, Tata Sky पे मिलेगा। वन पॉइंट फाइव प्रतिशत आपको ऑनलाइन या ऑफलाइन जो है वो मिलने वाला है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत आसानी से क्रेडिट कार्ड यह मिल रहा है और काफ़ी ट्रेंड में है इस समय। ये देख सकते हैं कौन कौन अप्लाई कर सकता है। सैलरी आपको फिफ्टीन थाउजेंड से एबव होनी चाहिए और सेल्फ एम्प्लॉयड के लिए थर्टी थाउजेंड के आसपास होनी चाहिए। गाना, प्लेम, स्विगी, ये सारे आप देख सकते हैं जो पार्टनर्स हैं, इन पे आपको काफ़ी अच्छा बेनिफिट मिलने वाला है। तो मैं इस वीडियो में अप्लाई करके दिखाऊंगा। मेरा जो है वेरिफिकेशन भी हो गया है, डॉक्यूमेंट्स पिकअप रह गया है, मैंने वीडियो के वाई सी के थ्रू जो है वो अपना डन किया है। और आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए, मैं इसे अप्लाई करने वाला हूँ। देख सकते हैं मैं अपना नाम, मदर नेम और आप जेंडर में स्टेटस जो भी है वो आप चूज़ करिए। यहाँ पे पैन कार्ड नंबर, सैलरीड आप हैं, सैलरीड आप ऐसा डालिएगा कि आपको कोई ऐसी कंपनी डाल दीजिए और प्लस मंथली पंद्रह हज़ार से ऊपर सैलरी होनी चाहिए। आपको करंट एड्रेस डालना होगा, जो आपके पास आइडेंटिटी कार्ड है वही एड्रेस डालिए और ऑफिस एड्रेस अपना डाल दीजिए। ये बिल्कुल गलत नहीं डालना है आपको, हो सकता है आपका वेरिफिकेशन किया जाए लेकिन आप जो है बिल्कुल गलत नहीं डालेंगे और बिल्कुल सही डालिएगा। आपको निन्यानवे प्रतिशत चांसेस हैं कि आपको जो है वो क्रेडिट कार्ड मिल जाए। जैसे ही मैंने क्लिक किया था तो पहले मुझे नहीं दिखा रहा था कि आपका कमिंग सून दिखा रहा था, फिर दूसरे दिन मैंने देखा तो दिखाने लगा, लेकिन मेरा पिन कोड पे जो है वो नहीं दिखा रहा। फिर तीसरे दिन मैंने देखा तो वो दिखाने लगा, तभी मैं इसे अप्लाई कर रहा हूँ। कई सारे बैनर जो हैं वो दिखाई दिए थे और देख सकते हैं यहाँ पे एडिशनल फीचर सिक्स मंथ में कार्ड इशू के बाद क्रेडिट लिमिट बढ़ जाए और कॉल और इन्फॉर्मेशन जो प्लान होता है इनका वो आपके पास आए या ना आए तो आप यहाँ से भी जो है वो कंटिन्यू कर सकते हैं। और ये आप कर दीजिए, दोनों पे टिक कर दीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और टर्म एंड कंडीशंस जो है वो axis bank के ऊपर ही जो है वो आपको प्रोवाइड करेगा या नहीं करेगा वो सब एक्सिस बैंक पे ही जो है वो डिपेंड करता है। यहाँ पे आपके रजिस्टर्ड नंबर पे एक ओ टी पी जाएगी, ओ टी पी डाल दीजिएगा और ओ टी पी डालने के बाद आपको वेरीफाई करना होगा। इससे यहीं से आपका पता चल जाएगा कि कार्ड आपका आगे प्रोसेस होगा या नहीं होगा। जैसे ही आप ओ टी पी डालेंगे वेरीफाई हो जाएगा आपका। और यहाँ पे कुछ थोड़ा टाइम लगने वाला है, मैं आपको इसमें बता दूँ, आपकी प्रोफाइल के हिसाब से जो है वो आपको कार्ड मिलेगा और लिमिट मिलेगा आपकी सिविल के हिसाब से। मेरा इससे पहले पिछले महीने एस बी आई का ऑक्टेन क्रेडिट कार्ड बना, एक लाख पैंतीस हज़ार लिमिट आई है, उस पर मैंने कार्ड टू कार्ड अप्लाई किया था, तो वीडियो देख सकते हैं। और एस बी आई बना था, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं video K Y C in person K Y C का ऑप्शन आ रहा है, तो वीडियो के वाई सी मैं चूज़ करूँगा और वीडियो के वाई सी काफ़ी फास्टर रहेगा, आपको आठ घंटे में कंफर्म हो जाएगा। और इनकम डॉक्यूमेंट्स पिकअप करने के लिए आपके घर पे एग्जीक्यूटिव आएगा, कार्ड जो अवेलेबल है छः से सात दिन में आपको जो है मिल जाएगा। और जैसे ही अप्रूवल होगा वर्चुअल कार्ड आपको जो है आपकी एप्लीकेशन में शो होने लगेगा। तो मैं यहाँ पे वीडियो के वाई सी करूँगा और इन पर्सन अगर आप के वाई सी करते हैं तो काफ़ी लॉन्ग टाइम लगेगा और एग्जीक्यूटिव होते हैं वो काफ़ी अच्छा मतलब वो नहीं करते हैं, आपका पेंडिंग में डाल देते हैं। तो मैं यहाँ पे वीडियो के वाई सी चूज़ करता हूँ और वीडियो के वाई सी कोशिश करने की पूरी कोशिश करूँगा। क्या क्या इसमें पूछा जाएगा देख सकते हैं। यहाँ पे आपको सेटिंग में जाके जो है लोकेशन अनेबल करना होगा और यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे क्रोम के थ्रू आपको जो है वो के वाई सी करनी होगी, क्रोम के थ्रू ही करिए वरना नहीं हो पाएगी आपकी। और देख सकते हैं यहाँ पे वीडियो के वाई सी के लिए आपका जो है वो कैमरा अच्छा होना चाहिए और इंटरनेट स्टेबल होना चाहिए बिल्कुल। तो यहाँ पे आपको है यस करना होगा और आपका इंटरनेट कनेक्शन भी काफ़ी अच्छा होना चाहिए और लोकेशन आप अलाउ करेंगे तभी आप जो है वो आसानी से कर पाएंगे। तो यस या नो का ऑप्शन आ रहा है तो आपको यहाँ पे यस करना होगा।
यहाँ पे आपको जो है वो लोकेशन अलाउ करना है और यहाँ पे आपको जो वो आपका पैन कार्ड नंबर और मोबाइल नंबर जो है वो आ जाएगा। फिर आपको इस पर आधार कार्ड नंबर जो है वो आपको डालना है। आधार नंबर से आपको ओ टी पी वेरीफाई हो जाएगा और के वाई सी आपकी जो है वो ई के वाई सी हो जाएगी। लेकिन आपको वीडियो के वाई सी करनी है फेस टू फेस, तो आप वीडियो के वाई सी बहुत आसानी से कर पाएंगे। यहाँ पे आपके जो आधार कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक है उस पर आपको ओ टी पी आएगी, ओ टी पी आप एंटर करेंगे तभी आप जो वीडियो के वाई सी के लिए आगे प्रोसेस कर पाएंगे। तो देख लीजिए आप, यहाँ पे मेरा आधार कार्ड से डिटेल्स आ चुका है, मेरा एड्रेस, करंट एड्रेस और आधार एड्रेस आ चुका है सेम। और वेरिफिकेशन के लिए आपको अच्छा एनवायरनमेंट होना चाहिए और गुड इंटरनेट और ओरिजिनल पैन कार्ड आपको रखना है। यहाँ पे कंसर्न करेंगे और क्लिक एजेंट अवेलेबिलिटी पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे इस समय बिजी है, फिर आप दोबारा एप्लीकेशन में जाके जो है वो कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे कट कर दिया था, यहाँ पे लिख के भी आ चुका है कॉन्ग्रेचुलेशन के वाई सी, यो वीडियो के वाई सी के लिए बोल रहे हैं, तो मैं वीडियो के वाई सी ही चूज़ करूँगा।
और बिल्कुल मैं आपको बताऊंगा कि अब वीडियो के वाई सी के बाद आपको क्या क्या करना होगा, वो आप वेट करना होगा आपको आपको सिविल में इंक्वायरी होगी तभी आपको नेक्स्ट स्टेप मिलेगा कि आपके डॉक्यूमेंट्स पिकअप होंगे या नहीं होंगे, वो भी मैं आपको वीडियो में बताता हूँ। तो पहले वीडियो के वाई सी के लिए आपको आधार कार्ड लिंक जो है ओ टी पी डाल देना है। ओ टी पी जैसे ही एंटर करेंगे फिर आपको यहाँ पे फिर कैमरे के आपको जो है वो वेल एनवायरनमेंट होना चाहिए, बिल्कुल साफ़ सुथरा, और ओरिजिनल पैन कार्ड आप अपने साथ रखिएगा। और यहाँ पे आपको कंसर्न देना है और वेट करना है। वेट टाइम आपका काफ़ी हो सकता है, आप अपने हिसाब से। मुझे करीब आठ से दस मिनट लगे थे, लेकिन मैंने यहाँ पे वीडियो जो है वो कट कर दिया है और आप आसानी से कर पाएंगे। आफ्टर वीडियो के वाई सी के बाद आपको क्या करना होगा, वेट करना होगा, आपके सिविल में एक इंक्वायरी होगी, इंक्वायरी की तो फिर उसके बाद ही आपका जो नेक्स्ट स्टेप आएगा कि आपके डॉक्यूमेंट्स पिकअप होंगे, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लिया जाएगा। मेरा इस समय आइडेंटिटी कार्ड और मैं जो इनकम प्रूफ में दूंगा वो क्रेडिट कार्ड का एक महीने का स्टेटमेंट दूंगा। मेरे पास already H D F C का क्रेडिट कार्ड है एक साल पुराना, उसी का स्टेटमेंट मैं देने वाला हूँ। और देख सकते हैं यहाँ पे वीडियो के वाई सी का ऑप्शन आ चुका है। और यहाँ पे एजेंट ने कुछ नहीं, बस welcome किया था, मतलब गुड मॉर्निंग, वो सॉरी गुड इवनिंग, इवनिंग का टाइम था। और यहाँ पे मेरी के वाई सी जो है वो डन हो चुकी और बस आपका नाम पूछा और आपका पिन कोड पूछा और आपको बस ओरिजिनल पैन कार्ड दिखाने के लिए बोलेंगे कि आप अपना ओरिजिनल पैन कार्ड दिखा दीजिए, और कुछ भी नहीं पूछा मुझसे, ये भी नहीं पूछा इनकम डॉक्यूमेंट्स आप क्या देंगे, आइडेंटिटी कार्ड में क्या क्या देंगे। ओनली आपका सिर्फ पैन कार्ड देखा जाएगा ओरिजिनल, वो भी कैसे देखा जाएगा, पहले मैंने सामने से दिखाया लेकिन नहीं, बोले बैक कैमरे से आप दिखाइएगा। ओरिजिनल पैन कार्ड अपने हाथ में रखिएगा और आपकी जो है के वाई सी डन हो जाएगी। देख सकते हैं आप पिन कोड आपका जो भी आपका करंट पिन कोड है वही पिन कोड आप बताइएगा और आपके जो है वो और कुछ नहीं पूछा जाएगा, आपका नाम, पिन कोड और वीडियो के वाई सी आपकी जो डन हो जाएगी। बैक कैमरे से यहाँ पे आपका जो है वो पैन कार्ड कैप्चर किया जाएगा ताकि के वाई सी के टाइम जो है वो ले पाए। पैन कार्ड से ही आपका जो है वो जो भी प्रोसेस होने वाला है वो आगे प्रोसेस होगा और आपका जो है वो कार्ड अप्रूवल होगा। वीडियो के वाई सी के बाद आपको वेट करना है। नेक्स्ट वर्किंग डे में आपको क्या करना होगा, संडे पड़ गया इसलिए मेरा इंक्वायरी नहीं हो पाया और वीडियो के वाई सी डन हो चुकी है, देख सकते हैं। और कॉल जो है वो डिस्कनेक्ट हो जाएगी और कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आएगा, देख लीजिए आप। यहाँ पे जीसान नाम का बंदा था जिसने वीडियो के वाई सी किया था और के वाई सी जो है वो हो चुकी है, बहुत आसानी से हो चुकी है, देख सकते हैं आप। देख सकते हैं यहाँ पे वीडियो के वाई सी डन हो चुकी है। आगे फिर इसके बाद प्रोसेस आपको एप्लीकेशन में कैसे शो होगा वो मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे आपको एक एप्लीकेशन जनरेट हो जाएगा, उस एप्लीकेशन को आप रेफरेंस नंबर समझ सकते हैं और उसे आप सेव करके रखिए। अगर आप कभी भी पूछना चाहते हैं, इंक्वायरी करना चाहते हैं तो देख सकते हैं, आप स्टेटस पता कर सकते हैं। और फिर इसके बाद आपके सिविल में एक इंक्वायरी होगा, इंक्वायरी होने के बाद इसका जो स्टेटस है वो चेंज हो जाएगा, कुछ इस प्रकार से होगा।
पहले आप देख लीजिए। आफ्टर के वाई सी के बाद कुछ इस प्रकार से आपको जो वो यहाँ पे एप्लीकेशन इन प्रोसेस दिख रहा है और कंटिन्यू एप्लीकेशन पे क्लिक कर दीजिए। और ये lifetime free ऑफर का मिला है, यहाँ पे देख सकते हैं एप्लीकेशन नंबर जनरेट हो चुका है। फिर इसके बाद आपको एक सिविल इंक्वायरी होगी और मैसेज मेरे पास कुछ इस प्रकार से आया था। यहाँ पे देख लीजिए एक लेंडर इंक्वायरी हुई है और आज ही की डेट में हुई है, मंडे है। फिर इसके बाद यहाँ पे अप्रूव बैंक हो गया है, डॉक्यूमेंट पिकअप, फिर कार्ड जनरेशन का ऑप्शन आएगा। PAN card, Aadhaar card, passport या ड्राइविंग लाइसेंस आप देख सकते हैं। इन डॉक्यूमेंट्स में से कोई सा भी आप आइडेंटिटी प्रूफ दे सकते हैं, एड्रेस प्रूफ, और इनकम में आप I T R, bank statement या सैलरी स्लिप दे सकते हैं। मैं क्रेडिट कार्ड का स्टेटमेंट देने वाला हूं और यहाँ पे मेरे पास क्रेडिट कार्ड ऑलरेडी है। अगर ये अप्रूव हो जाता है तो मैं एक वीडियो बनाऊंगा। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।